आरक्षण से छेड़छाड़ हम करने नहीं देंगे।
बात यह दूसरी मांग हमारी है पूरे भारत में जातीय जनगणना हो, जो कुछ परसेंट हो करके।
इस वक्त की एक अहम खबर हम आपको बता दें, आज 21 अगस्त है। आज ही के दिन दलित और आदिवासी संगठनों का भारत बंद का आह्वान था और उसका पुरजोर रूप से प्रदर्शन वह सभी करते हुए दिखाई दे रहे हैं। अपने देश के विभिन्न राज्यों में भारत बंद का असर मिला जुला भी दिखाई दे रहा है। अनुसूचित जाति और जनजाति के आरक्षण में क्रीमी लेयर को लेकर सुप्रीम कोर्ट के फैसले के विरोध में दलित और आदिवासी संगठनों ने 21 अगस्त को भारत बंद का आह्वान किया था, जिसका आज पुरजोर रूप से मिला जुला हुआ असर अपने देश के विभिन्न राज्यों और हिस्सों में दिखाई दे रहा है। इसी कड़ी में बिहार के भोजपुर की बात करें तो आरा में अनुसूचित जाति जनजाति के आरक्षण के सवाल पर भारत बंद को लेकर सभी आक्रोशित नजर आए और मुख्यालय पर धरना देते हुए नजर आए। नारेबाजी भी करी गई है। लोगों ने अपनी बातें क्या रखी हैं, हमारे संवाददाता ग्राउंड जीरो पर मौजूद हैं, दिखा रहे हैं यह अहम खबर।
अब तो जवन बोलब माता जी लिख लोढ़ा पत्थर अनपढ़ गंवार। अब जवन बोलब उ सामने ही आई। गलती बोली चाहे सही बोली, अगर गलती बोली तो क्षमा बा। हमार कहना बा कि क्रीमी लेयर क्या चीज़ है, क्या चीज़ है, किस आधार पर सरकार या बाबा साहेब भीमराव आम्बेडकर दादा साहेब ने बनाए हैं, किस आधार पर बनाए हैं? बार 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 मोदी सरकार, बार बार जो जज बैठे हैं कुर्सी पर, 1000 अनुच्छेद पढ़कर जब आता है आदमी तो जज बनता है। संविधान के पूरे पाना उलाट कर पढ़ता है तब अनुच्छेद का जज बनता है। वो जज स्वार्थी जज बार बार क्रीमी लेयर लगा रहा है, बार बार एक आरक्षण है, SC ST के पास है क्या चीज, एक आरक्षण है। जिंदगी भर वो चाहता है लोग कि SC ST हमारा गुलामी बने, गुलामी करे। माने वो तो मिटाना चाहता है, छीनना के तो छोड़िए ना, हुआ नाम निशाना मिटाना चाहता है। ऐसा सरकार हमको नहीं चाहिए, हमारा देश बंटवारा होना चाहिए। अब नहीं चलेगा मोदी सरकार के साथ, जज के साथ भी नहीं चलेगा।
जज के भी कहिए कि पढ़ लिख के एथी में एग्जाम देकर आए सुप्रीम कोर्ट का जज ऐसे कॉलेजियम से नहीं बन,
कितने जज है, कितने जज है हमारे जाति का लोग।
जज भी कंपटीशन दे करके आए।
कहता है कि क्रीमी लेयर संशोधन बार बार, एक मिनट, बार बार संशोधन, बार बार क्या चीज में संशोधन होना चाहिए?
अपने में संशोधन करे।
कितने चपड़ा है SC ST के पास, कितने गाड़ी है SC ST के पास, कितना नौकरी है SC ST के पास, कितना से संशोधन, कितना संशोधन करेगा वो? कितना संशोधन करेगा? हम पूछते हैं ऐसा सरकार से जो जिंदगी भर चोरी किए हैं लोग, और आज भी चाहते हैं कि जो सैन्य मारे हैं वो संविधान से चोरी कर रहा है।
कानून से चोरी कर रहे हैं, कानून से चोरी कर रहे हैं। हाँ
ये जज संवैधानिक रूप से नहीं ना काम कर रहा है, ये भी
संविधान देशद्रोही, देशद्रोही जज, देशद्रोही जज
हाँ,
क्या नाम हुआ आपका?
संविधान से चोरी कर रहा है। देशद्रोही जज, एक भी चीज उनसे बर्दाश्त नहीं हो रहा है। चलिए हम चलते हैं संसद में, जो पढ़ा है, जो ज्ञानी है वही पंडित है। लिख पढ़ा पत्थर जज नहीं बैठेगा कुर्सी पर।
राशन मिल रहा है कि नहीं आपको?
अरे राशन हमको मिलेगा, टोपला वाला का मिलेगा, पहाड़ पर चढ़कर चल रहा है उनको मिलेगा।
एक एक बोरा वो लोग ले जा रहे हैं।
एक मिनट, कहता है राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या जो भी है कि सारी महिलाएं एक समान। एक मिनट, कोई मत बोलेगा हमारे बीच में। सारे महिलाएं एक समान। उसका औरत आती है हवाई जहाज से, एरोप्लेन से, हम आते हैं घोड़े घोड़े। सारे महिलाओं के पास SST के पास गाड़ी भेजे हैं, हवाई जहाज भेजे हैं। वैसा सरकार नहीं चाहिए हमको, उसको फंसाएंगे। दूसरा बात, जब हमारा नहीं तो हम अब उनका नहीं, उनको वोट नहीं देंगे, उनको जिताएंगे नहीं, उनको हम अब देख नहीं सकते हैं। और वैसा जज नहीं चला बैठना चाहिए कुछ। क्या है जज, क्या है? संविधान के रखवाला है जज, है क्या? जो दादा साहेब भीमराव जी अनेक नेता लोग संविधान बनाए हैं, उसका वो रखवाला है। वो 10 पूरे समाज से वो क्यों नहीं राय लेता है? किस आधार पर संशोधन?
के माध्यम से क्या संदेश देना चाहेंगे?
मैं सिकंदर कुमार कुशवाहा, बहुजन समाज पार्टी के प्रदेश लेवल के सक्रिय कार्यकर्ता, और आज धरना जो किया गया है पूरे देश में चल रहा है, चक्का जाम है, रोड जाम है पूरे देश में। बहन जी मायावती जी के माध्यम से जो आदेशानुसार हम लोग काम कर रहे हैं कि पूरे देश में चक्का जाम कर रहे हैं, ये बहुत बड़ा ज़रूरी था क्योंकि भारत का जो संविधान है उसकी रक्षा करने के लिए कोई पॉलिटिशियन तैयार नहीं है। 2014 के बाद जब मर्जी तब कोई तोड़ मरोड़ कर रहा है, कहीं जोड़ दे रहा है, कहीं घटा दे रहा है, कुछ भी बदलाव कर दे रहा है। बहुत सारे परिवर्तन हुआ जो कुछ पूंजीपतियों और कुछ बड़े बड़े नेताओं अपने हिसाब से उसमें बदलाव कर रहे हैं, जिसका लाभ अपर के लोगों को मिलेगा लेकिन नीचे के लाभ लोगों को नहीं मिलेगा। अब देख ले कि मान लें कि संसद में सारा कानून बनता है, बदलाव होना चाहिए, सांसद लोगों को बैठ के बदलाव होना चाहिए, पक्ष विपक्ष दोनों की सहमति से होना चाहिए, लेकिन केवल सत्ता पक्ष अपने मर्जी से जो भी कानून बदलना चाहता है बदल दे रहा है। तो पहली बात कि बाबा साहब ने जो संविधान बनाया है, ये पूरे वर्ल्ड के अच्छे अच्छे कंट्री से अच्छे विचारों को लेकर के हमारा देश बहुत बड़ा ज़्यादा पॉपुलेशन वाला है, 1 अरब 40 करोड़ का है, इसको चलाने के लिए बहुत सिस्टमेटिक बनाया है। लेकिन इन्होंने संविधान के हिसाब से देश को नहीं चला रहे हैं, बल्कि उसमें बदलाव करके अपने हिसाब से, क्योंकि संविधान के हिसाब से चलाने के इनको तरीका नहीं है। अब है कि कुछ चीज़ों आरक्षण पर उन्होंने प्रहार कर रहे हैं, धीरे धीरे ख़त्म करने का प्रयास कर रहे हैं तोड़ मरोड़ करके। तो अब संसद से होना चाहिए, जो कि उन्होंने अपने सर्वोच्च न्यायालय को दे दिया। अब कुछ जज मिल करके डिसाइड करके उसमें बदलाव कर रहे हैं, जो कि उनको नहीं करना चाहिए। सर्वोच्च न्यायालय सिर्फ उसको लागू करने के लिए, इम्प्लीमेंट करने के लिए है, न कि अपने तरीके से कानून बनाने के लिए है। तो यहाँ तो बिल्कुल इलीगल काम कर रहे हैं जो बड़े बड़े सर्वोच्च पद पर बैठे हुए अधिकारी हैं, बाबा साहेब के संविधान के हिसाब से चलते हैं, उन्हीं के कानून के व्यवस्था पर चलते हैं, लेकिन उसी में छेड़छाड़ अपने मर्जी से करते हैं, जो एक नीचे लेवल की समाज को आर्थिक रूप से, सामाजिक रूप से पिछड़े हुए समाज को उन्होंने नुकसान पहुंचाने काम कर रहे हैं। तो यह जो छेड़छाड़ किया गया है, बदलाव करने के प्रयास किया गया है, मैं कहूँगा सर्वोच्च न्यायालय माननीय जज साहब से भी और भारत के संसद में बैठे सांसदों से भी कि भाई इसको वापस कीजिए, इसको आरक्षण को अस्थायी कीजिए नवी सूची अनुसूची में डाल करके, ताकि हमारे लोगों को जो आरक्षण के लाभ है अभी एक लेवल में नहीं आए हैं। अगर लेवल में आ जाते सारे समाज में, सामाजिक स्तर से, आर्थिक स्तर से अगर एक लेवल में आ जाता पूरे देश की जनता, तब आप कुछ भी करते तो अच्छा लगता। लेकिन बहुत अमीरी गरीबी के खाई हैं। प्रधानमंत्री कहते हैं कि 80 करोड़ लोग गरीबी रेखा के नीचे हैं, 80 करोड़ गरीबी लोग को भोजन चलाते हैं। तो भैया जब देश जान रहा है, प्रधानमंत्री जान रहा है, तभी इनको निकालने के प्रयास कीजिए। गरीबी के दलदल से, आर्थिक अभाव की दलदल से, सामाजिक जो भेदभाव है उस दलदल से निकल जाए, तब आप कुछ भी करते हैं तो शोभा देता है। लेकिन अभी कीजिएगा तो भारत के कोई भी SC ST OBC समाज इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं करेगा, खुल करके विरोध करेगा। जब तक वापस नहीं लेते हैं तब तक ले विरोध चलता रहेगा, पूरे देश में चलता रहेगा।
अच्छे दिन आने वाले हैं सर।
अच्छे दिन तो जब से मोदी जी आए हैं अच्छे दिन ही आ रहा है। नोटबंदी, GST 18%, 6% से 18%, 28% टैक्स कर दिए, मोटर व्हीकल एक्ट, आपको नागरिकता कानून, इसके बाद बहुत सारे अनाप शनाप कानून, इसके बाद आपको कोरोना जो लेके आए थे, ये भी बड़े बड़े देश की पूंजीपतियों के सलाह से षड्यंत्र लाया गया था, क्योंकि सर्दी खांसी हमेशा होता है, हमेशा होता था, हमेशा होता है, हमेशा होता रहेगा।
पूरे देश में महिलाओं बलात्कार अच्छे दिन ही है।
ये जानबूझ के षड्यंत्र के तहत देश के गरीबों को तोड़ने के लिए, देश को बर्बाद करने के लिए मोदी जी ने नोटबंदी, GST लगा करके देश को आर्थिक रूप से तोड़ दिया, बर्बाद कर दिया। उसको एक बहाना बनाने के लिए लाए थे। अब पूरे पूंजीपतियों का मीटिंग हुआ था वर्ल्ड का, न्यूयॉर्क शहर में, अमेरिका का। तो ये बहुत बड़ी चीज़ है, ये सारा षड्यंत्र ही कर रहे हैं। अच्छे दिन के जब बदर के बदर दिन करते जा रहे हैं, सारे लोग बर्बाद होते जा रहे हैं, इनके कहाँ अच्छा दिन आ रहा है।
हवाई चप्पल।